दारजीली के पिथमपूर में शनीवार को नगरीय शासन जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन के सयुक्त कारवाई हुई जिसमें राज्य सरकार द्वारा चलाये जा रहे हैं माफिया अभियान के तहट सेक्टर क्रमांक 2 में कांग्रेस नेता का अवेद अतिक्रमन हटाया बताया जा रहा है इन दोनों राजे सरकार के निर्देशन पर प्रदेश बार में माफिया अभियान जोरो पर है जिसके तहट पिथमपूर में यह दूसरी बड़ी कारवाई है प्रशासन से प्राप्त जानकरी के अनुसार कांग्रेस नेता डाक्टर हेमंत कुमार हिरोले दिवारा एक के वी एन की जमीन पर विगत कई वर्शों से 50,000 स्क्वेर फिर्ट जमीन पर अवेद रूप से कबजा किया गया था साथ ही किराय से जोपने भी दी गई ती जिसकी सुचना मिलते ही एक के वी एन के अधिकारियों ने डाक्टर हेरोले को नोटिस जारी किया ल उनकी कुंडली निकाल कर उन पर लगाता रेसी ही कारवाई की जाएगी आगे भी इस तरह की कारवाई जारी रहेगी डाक्टर हेरोले पर आठ अपरात पंची बद थे जिस पर उन्हें जिला बदल का नोटिस भी पेश किया गया था और इस अतिक्रमन पर भी एक के वी एन ने तीन दिन पूरों नोटिस दिया था लेकिन अतिक्रमन नहीं हटाया गया इसलिए यह कारवाई की गई है पीतापूर से संजे सोंगरा की रिपोर्ट सर बताइए आज जो कारवाई हो किस प्रकार कारवाई हो और किस वेक्तिय कपजा रहे है यह हमन थे रोले इनके दोरा कपजा किया था यह एकिवेन की भूमी है और लगबग 15,000 इस पर फिट में इनके दोरा अतिक्रमन कराए गया था अभी हमने चार से पांच जोपडिया जो मकान नुमा बनाए थे और बताय जा रहा है कि इसका बकायद वो किराय भी वसूल करता था उनका एकिना गरीब हो कि आशिया ने तोड़े गए मेरा कपजा नहीं था उनका इसार हो नहीं वो तो कुछ भी कह सकते हैं लेकिन चूपकि हम रिकार्डेड जो बात कर रहे हैं चुकि एकिवेन से विदिवत नोटीस भी दी गई थी और एकिवेन के द्वारा ये परदाज होंगे ये तो आपको नाम सत्यनार नदर रो सट्यम धार है अप देख रहे हमारा चैनल आज़ डेब्यूटीफो न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बि हुआ है